एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा पाँच की हिंदी की कार्यपत्रिका नंबर सेवेंटी फोर ए करेंगे। डेट है इसकी ट्वेंटी सितंबर two thousand twenty one. Worksheet आपके पाठ्य पुस्तक रिमझिम के पाठ Ek Din ki badshahat से ली गई है। इस चैप्टर की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इसमें जो है क्या होता है, दो बच्चे होते हैं, वो उन्हें हमेशा हर कोई डांटता रहता है। तो एक दिन वो एक तरीके से राजा बन जाते हैं और कोई उन्हें डांट नहीं पाता। फनी भी है, प्लस बहुत मज़ा आने वाला है आपको चैप्टर देखने में। और animated चैप्टर है तो और भी अच्छा लगेगा। लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपको worksheet करने में आसानी रहे, क्योंकि सारे क्वेश्चंस इसी चैप्टर से पूछे गए हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। चैप्टर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे, है ना? और ये भी आशा करती हूँ कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर रखा होगा। ओके, सो आई होप आप घर में हेल्थी होंगे, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। सो आइए बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक के पाठ Ek Din ki badshahat को बोलकर पढ़ते हैं। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं और इस कार्यपत्रिका को पूरा करने की कोशिश करते हैं। बच्चों, आपने पाठ को पढ़ते समय देखा होगा कि इस कहानी में कई जगह संवाद दिए गए हैं, तो कई जगह बिना संवाद के ही कहानी आगे बढ़ा दी गई है। जहां संवाद नहीं है, क्या आपने वहां कहानी के पात्रों के बीच होने वाली कुछ रोचक रोचक संवादों की कल्पना की? आइए आज कुछ ऐसा ही करते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, पाठ में जब खान सामा खाना पकाने के विषय पर अम्मी से पूछता है, उस समय आरिफ और उसकी अम्मी के बीच कौन-कौन से संवाद हुए होंगे, अपने अनुमान से लिखिए। तो जैसे आरिफ कहता होगा, अम्मी आ, अम्मी आज तुम खाना बनाओगी? सो अम्मी कहती होंगी, नहीं मैं आज नहीं पकाऊंगी, ठीक है, नहीं आज नहीं बना पाऊंगी, ऐसे भी लिख सकते हैं। आरिफ कहेगा, आज तुम्हें ही बनाना पड़ेगा। तो अम्मी गुस्से में आ जाती हैं, परंतु आज उसे मार नहीं सकती क्योंकि वह एक दिन का बादशाह बना हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से उनका संवाद हुआ होगा, है ना। तो देखो ऐसे लिख लेंगे आप लोग। उसके बाद नेक्स्ट देखो बच्चों, Ek Din ki badshahat पाठ में बहुत से शब्द ऐसे आए हैं जिन्हें आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि उन सभी शब्दों के किसी किसी वर्ण के नीचे बिंदी लगी हुई है, जैसे गजल, नज़र, चीज़ आदि। ये देखिए यहाँ पर बिंदी लगी हुई है, आप देख रहे हैं, पा, देख पा रहे होंगे, है ना। सो इस बिंदी को हम क्या कहते हैं, नुक्ता कहते हैं। वर्णों के नीचे लगी बिंदी नुक्ता कहलाती है। नुक्ता लगाने से वर्ण का उच्चारण बदल जाता है। जैसे देखो अब यहाँ पर अगर नुक्ता नहीं लगा होता तो इसको मैं गजल बोलती, लेकिन जैसे ही यहाँ नुक्ता लग गया तो मैं क्या बोल रही हूँ, ज, ज साउंड आ जाती है, गजल, नज़र, चीज़, है ना। तो इस तरीके से होता है। तो प्रश्न दो है, नीचे दी गए शब्द समूह में से नुक्ता पर ध्यान देते हुए सही वर्तनी वाले शब्द पर गोला लगाइए। तो देखो, आवाज़ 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 तो इसमें ये सही है तो इस पे गोला लग जाएगा। दूसरा देखो, ज़रूर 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 तो इसमें ये वाला सही है, ठीक है। आगे देखो, तारीफ़ तारीफ़ या रब, री पर नुक्ता लगेगा, कहाँ नुक्ता लगेगा? तो इसका सही है ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखो, फारसी फारसी या फारसी, मतलब तीनों ही फारसी हैं, लेकिन उनके नीचे क्या है, नुक्ता अलग अलग जगह लगा हुआ है। सो सही नुक्ता लगेगा आपके इस वाले पर। सो इसका जो है सही उच्चारण ये वाला रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग कर लेंगे। प्रश्न तीन है, अपने पाठ्य पुस्तक में से कोई पांच नुक्ते वाले शब्द ढूंढकर नीचे दी गई तालिका में लिखिए। ये शब्द पाठ Ek Din ki badshahat के अलावा किसी अन्य पाठ में से ढूंढकर लिखिए। तो देखिए इसमें क्या होगा, एक ज़मीन हो गया, फसल, ज़रूरत, रोज़, सिर्फ, तो ये सारे आपके नुक्ते वाले शब्द रहेंगे। उसके बाद आओ बातचीत करें। तो ये देखो यहाँ पर क्या है, ये आपस में क्या बात करें, आपको जो है सबसे पहले कल्पना करना है कि ये क्या बात कर रहे होंगे, उसके बाद देखना है। एक दो तीन चार, चार बच्चे हैं और ये जो है हो सकते हैं इनकी माँ हो। तो देखो ये बोल रही है आंटी मुझे भी दो ना, मम्मी मुझे दो। तो मतलब हो सकता है ये, मतलब यहाँ पर आप मम्मी भी लिख दीजिए, आंटी ज़रूरी नहीं है। हो सकता है ये चारों के चारों इनके बच्चे हों, या हो सकता है दो तीन दोस्त हों, दो बच्चे हों, दो इनके दोस्त हों। तो जो भी आप कल्पना करना चाहें कर सकते हैं। तो मम्मी मुझे दो, मम्मी मुझे भी दो ना, ऐसे बोल रहे होंगे। दो का ही संवाद बोलवाना है, तीन का बुलवाना है, मम्मी का और बाकी दो बच्चों का। तो दो बच्चे बोल रहे हैं मम्मी मुझे दो, मम्मी मुझे दो। तो तो अब ये जो मम्मी है वो बोल रही होंगी हाँ बाबा सबको मिलेगा, तसल्ली रखो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग संवाद लिखवा सकते हैं, नहीं तो कुछ और लिखवा सकते हैं। तो यही आपकी आज की worksheet फिनिश होती है। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। So please like the video and subscribe our channel. Thank you.